हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Padho India पर। आज इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा तीन की हिंदी की सप्ताह बाईस की कार्यपत्रक और इसमें हमें करना है व्याकरण का काम। चलिए शुरू करते हैं इस कार्यपत्रक को हल करना। प्रश्न एक देखिए, दिए गए गलत शब्दों का शुद्ध रूप लिखिए। यहाँ पर शब्दों को गलत रूप में लिखा गया है, हमें इन्हें सही करके यहाँ लिखना है। जैसे सूरज को शुद्ध रूप में ऐसे लिखा जाएगा, मिठाई का शुद्ध रूप ऐसे लिखा जाएगा, प्रश्न को शुद्ध रूप में ऐसे लिखेंगे, दादी को शुद्ध रूप में ऐसे लिखा जाएगा, विद्यालय को शुद्ध रूप में ऐसे लिखेंगे, किताब को शुद्ध रूप में ऐसे लिखा जाएगा, चूहा को शुद्ध रूप में ऐसे लिखेंगे, बहादुर का शुद्ध रूप यह होगा, बंदर को सही तरीके से हम ऐसे लिखेंगे, धोबी को सही तरीके से शुद्ध रूप में ऐसे लिखा जाएगा। आते हैं पर्यायवाची शब्द की ओर। कई शब्दों के एक ही अर्थ होते हैं। ऐसे समान अर्थ वाले शब्दों को समानार्थक शब्द या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जैसे स्कूल को हम विद्यालय या पाठशाला भी बोलते हैं। स्कूल, पाठशाला व विद्यालय पर्यायवाची शब्द हैं क्योंकि इन तीनों का ही एक ही मतलब होता है। बच्चों, अब यहाँ पर हमें पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। जैसे आकाश के तीन पर्यायवाची शब्द हैं, आसमान, अंबर और नभ। नदी के हैं सरिता, तटनी और वाहिनी। बादल के पर्यायवाची शब्द हैं जलद, जलधर और मेघ। जंगल के पर्यायवाची शब्द वन, कानन, अरण्य। पक्षी के हैं पंछी, खग, गगनचर और राजा के हैं नृप, भूपति और नरेश। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इससे करने से पहले हम बताते हैं कि नुक्ता वाले शब्द क्या होते हैं। बच्चों, कुछ शब्दों में ऐसा बिंदी बनी होती है, इसको हम नुक्ता बोलते हैं। जिस अक्षर पर यह बना होता है उसको हम अलग तरीके से उच्चारण करते हैं। जैसे अगर मान लीजिए ये है, यह जा है, अगर हम इसमें नुक्ता लगा देंगे तो ये जा बन जाएगा। पढ़ते हैं नुक्ता वाले शब्द: कमज़ोर, तूफान, ज़रूर, जुल्म, मजदूर, फ़कीर, ताज़ा। इन सभी शब्दों में नुक्ता लगा हुआ है। अब हमें इन शब्दों में सही जगह पर नुक्ता लगाना है। ये बनेगा रोज़, ये गरज, ये बना टेलीफोन, ये बनेगा जीनत, यह शब्द बनेगा नाज। आगे देखते हैं, लिफाफा ये बना, ये बनेगा साफ, नुक्ता आने पर ये बन जाएगा फर्श, इसको हम लिखेंगे फांसी और बर्फ को इस तरीके से नुक्ते के साथ लिखा जाएगा। मुफ्त को ऐसे लिखेंगे, नुक्ता लगाने के बाद ये बना सफ़ेद, ये फरियाद और ये इज्जत।